इंदिरा एकादशी कब है, जाने तारीख और महत्व। पितरों की कृपा पाने के लिए ऐसे करें पूजा। इंदिरा एकादशी का व्रत करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद तो मिलता ही है, साथ ही साथ पितरों को भी मोक्ष प्राप्त होता है। इसलिए इस एकादशी का महत्व अधिक बढ़ जाता है। हालांकि इस बार एकादशी तिथि दो दिन 27 और 28 सितंबर को होने के कारण व्रत की तारीख को लेकर कंफ्यूजन बना हुआ है। आइए जानते हैं कब रखा जाएगा इंदिरा एकादशी का व्रत, पूजा का शुभ मुहूर्त और पितरों की कृपा पाने के लिए जाने पूजन विधि। इंदिरा एकादशी का व्रत अश्विन मास की एकादशी तिथि के दिन रखा जाता है। इंदिरा एकादशी का व्रत बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। दरअसल इंदिरा एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु की कृपा तो मिलती ही है, साथ ही साथ पितरों को भी मोक्ष प्राप्त होता है। इसीलिए इस एकादशी पर भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए आपको पूरे विधि विधान से पूजन करना चाहिए। आइए जानते हैं इंदिरा एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, साथ ही साथ जाने इंदिरा एकादशी का महत्व और पूजन विधि। कब रखा जाएगा इंदिरा एकादशी 2024 का व्रत। हिंदी पंचांग के अनुसार एकादशी तिथि का आरंभ 27 सितंबर शुक्रवार को दोपहर एक बजकर उन्नीस मिनट पर होगा और 28 सितंबर को दोपहर दो बजकर पचास मिनट पर एकादशी तिथि समाप्त होगी। शास्त्रों के अनुसार उदया तिथि में जब कोई तिथि लगती है तो उसी दिन व्रत किया जाता है। ऐसे में इंदिरा एकादशी का व्रत 28 सितंबर को किया जाएगा। इंदिरा एकादशी का इंदिरा एकादशी के पूजा का शुभ मुहूर्त। पूजा के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त 28 सितंबर को शुभ चौघड़िया सुबह सात बजकर बयालीस मिनट से नौ बजकर बारह मिनट तक रहेगा। शाम के समय अमृत चौघड़िया दोपहर में तीन बजकर ग्यारह मिनट से चार बजकर चालीस मिनट तक। इनमें से किसी भी शुभ मुहूर्त में आप पूजा अर्चना कर सकते हैं। इंदिरा एकादशी का महत्व। इंदिरा एकादशी का महत्व इसलिए अधिक है क्योंकि इस व्रत को करने से आपके पितरों को मोक्ष की प्राप्ति होती है और वह वैकुंठ धाम में धाम को जाते हैं। साथ ही साथ इस व्रत के प्रभाव से खुद के लिए भी स्वर्ग के द्वार खुल जाते हैं। इंदिरा एकादशी पूजा विधि। पद्म पुराण में वर्णित विधि के अनुसार इंदिरा एकादशी का व्रत रखने से पहले दशमी तिथि के दिन पितरों का श्राद्ध करें। दशमी तिथि में ब्राह्मण, गोग्रास, कौवे और कुत्तों इन सभी को भोजन कराएं। साथ ही साथ इस दिन किसी से चुगली आदि ना करें। दशमी तिथि में रात के समय भूमि पर शयन न करें और अगले दिन यानी एकादशी तिथि में व्रत का संकल्प ले। इसके बाद स्नान आदि के बाद एक चौकी पर पीला कपड़ा बिछाए और उस पर श्री हरि की प्रतिमा स्थापित करें।
फिर भगवान विष्णु को वस्त्र अर्पित करें और उनके साथ माता लक्ष्मी को भी उन्हें भोग लगाए। अंत में इंदिरा एकादशी की कथा का पाठ करें और फिर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की आरती करें। नमस्कार।